Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग अपने management चैप्टर का एक इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक लेने वाले हैं ना, जो कि बहुत आसान है। बहुत सारे mcqs गाइस इस टॉपिक पर आते हैं, तो आज इसके mcqs भी करेंगे और टॉपिक को भी समझेंगे गाइस कि अगर उससे रिलेटेड और कोई mcqs भी आ जाए तो हम कर सकें। तो इजी सा टॉपिक का नाम है features of management. Management के कितने फीचर्स हैं? तो गाइस management के टोटल सेवन फीचर्स होते हैं। सबसे पहले इन्हें समझ लेते हैं। Management is a goal oriented process. Management क्या होता है? एक गोल ओरिएंटेड प्रोसेस होता है जिसमें हम जो भी चीज़ें मैनेज करते हैं अपने गोल ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए करते हैं। Second, management is a continuous process. Management continue चलता रहता है, ऐसा नहीं है कि आपने कोई काम किया, मैनेज हो गया, काम खत्म हो गया, देन बिजनेस में management नहीं चाहिए। Management हर एक एक्टिविटी को करने के लिए चाहिए, इसलिए उसे एक कंटिन्यूस प्रोसेस कहा जाता है। ऑल परवेसिव, ऑल परवेसिव का मतलब होता है गाइस हर जगह। Management एक बिजनेस में उसके हर एक लेवल पर, टॉप मिडल लोअर लेवल पर भी मिलेगा, हर एक डिपार्टमेंट्स में भी मिलेगा, और इवन चाहे कोई और ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई एनजीओ हो, कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, हर जगह management हमें देखने को मिलता है। इनटेंजिबल फोर्स, management एक अदृश्य है, आप उसे मतलब अदृश्य मतलब इनटेंजिबल फोर्स है जिसे आप छू नहीं सकते, लेकिन आप उसे फील कर सकते हो। आ, मतलब आप उसे टच नहीं कर सकते, आप उसे फील कर सकते हो। जब आप किसी एक अच्छी सी कंपनी में जाते हो और वहाँ पे देखते हो हर एक चीज़ कितनी वेल मेंटेन्ड है, तो आप यहाँ का आप क्या कहते हो कि यहाँ पर कितना अच्छा management है, तो आप उसे management को छू के देखा नहीं, यू कैन फील इट। उसके बाद management is a group activity. हमेशा management जो होता है कभी किसी एक चीज़ का नहीं किया जाता, ग्रुप्स का किया जाता है, लोगों का किया जाता है, क्योंकि हर एक पर्सन जो होता है वो अलग नेचर का होता है, अलग तरीके का होता है, और उन सबको मिलाकर चलना ही management है। उन सबको मिला के चलना, बिजनेस के गोल को पूरा करना ही management है, इसलिए उसे ग्रुप एक्टिविटी कहते हैं। Then next, management is a dynamic function. मतलब management जो है समय के साथ बदलना बदलता है और बदलना चाहिए भी। जैसे जैसे एनवायरनमेंट चेंज होता है, टेक्नोलॉजिकल चेंज आता है, तो management भी हमें चेंज करना पड़ता है। सो management एक डायनेमिक फंक्शन है जो समय के साथ बदलता है। Management is multi dimensional. Management तीन चीज़ों का किया जाता है तभी उसे मल्टी डायमेंशनल कहते हैं। Management ऑफ वर्क, पहले काम का, उसके बाद पीपल का, यानी कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपने वर्क का किया, इसको करने वाले बंदे का किया management, तो management ऑफ पीपल, और फिर इसी तरीके से सारे डिपार्टमेंट्स का, तो उसे हम बोलते हैं management ऑफ ऑपरेशन। इसीलिए management मल्टी डायमेंशनल होता है। अब इससे रिलेटेड गाइस कुछ केस स्टडीज करते हैं जो आपके एग्जाम्स में आ सकती है, और आपको बताना है कि इनमें से कौन सा फीचर है जो हाईलाइट हो रहा है।
पहला क्वेश्चन है, the activity the activities involved in managing an enterprise are common to all organization, whether the economic, social and political. जो भी एक्टिविटीज़ हमारे management में होती है वो हर एक ऑर्गेनाइजेशन में पाई जाती है। सो, कौन सा management का फीचर हाईलाइट हो रहा है? हर एक ऑर्गेनाइजेशन में हर एक लेवल पर जब भी ये बात करी जाएगी तो management इज़ ऑल परवेसिव। हर जगह की जब बात करी जाएगी, हर डिपार्टमेंट की जब बात करी जाएगी, so management is all pervasive. इन्होंने क्या बोला? The activities involved in managing, management में जो भी एक्टिविटीज़ होती है गाइस, जो कि अभी मैं आपको पढ़ाऊंगी, and enterprise are common to all organisation. ये सारे काम जो है हर बिजनेस में होते हैं, हर एनजीओ में होते हैं, हर सोशल एंटरप्राइजेस हो या पॉलिटिकल हो, हर जगह होते हैं। तो ऑल परवेसिव, इसे कौन सा फीचर है management का? ऑल परवेसिव, की management हमारे घर में भी पाया जाता है, management स्कूल में भी पाया जाता है, management बिजनेस में भी पाया जाता है। इसके बाद गाइस जो नेक्स्ट केस स्टडी है उसमें है management has to adapt itself to the changing environment. So कौन सा फीचर है जो यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है? सो management जो होता है अपने आप को चेंज करता है अकॉर्डिंग टू एनवायरनमेंट। तो जब भी टाइम आ जाए तो management is a dynamic function. तो ये फीचर यहाँ पर हाईलाइट हो रहा है। इसके अलावा गाइस जो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, यहाँ पे सौरभ है जो कि एक मैनेजिंग डायरेक्टर है in a shoe manufacturing company. He has been doing well at this post, वो काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। And under his guidance and leadership the company has been actively achieving all the set targets as the all unrelated and diverse action taken by different departments are given a common direction. उन्होंने बोला under his guidance and leadership, उसकी गाइडेंस और लीडरशिप में कंपनी जो है अपने गोल्स को अचीव कर रही है because unrelated and diverse action taken by different department. जो भी अलग-अलग लोग हैं, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं, उनको एक कॉमन डायरेक्शन दी गई है। तो कौन सा फीचर है जो management का हाईलाइट हो रहा है? सो, यहाँ पर है guys management is a group activity, क्योंकि हम यहाँ पर मैनेज करके चल रहे हैं ग्रुप को। जब भी आपके, अ, अ, जो भी आपका MCQ है गाइस, उसमें अगर डाइवर्स पीपल आ जाए, डाइवर्स नीड आ जाए, तो वो हमारा ग्रुप एक्टिविटी है, क्योंकि ग्रुप में ही हम डाइवर्स लोगों को, अलग-अलग लोगों को मिलाकर चलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट केस स्टडी है management can not be seen but its presence can be felt in the way of the organisation function. Management को हम देख नहीं सकते बट हम उसे फील कर सकते हैं जब management काम कर रहा होता है किसी ऑर्गेनाइजेशन में। तो कौन सा है? Management is a intangible, management is an intangible force.
तो आप ये आसानी से इसका आंसर कर सकते हो अगर आपको ये फीचर्स टिप्स पर समझ आ रखे हैं। इसके बाद गाइस ये तो management के MCQs थे जो आ सकते हैं, जो कि बहुत आसान थे। इसके बाद आपको फंक्शंस ज़रूर से पढ़ने हैं, जो कि बहुत आ, पांच ही फंक्शंस होते हैं management में, यानी कि management के जो प्रोसेस होते हैं उसमें पांच काम किए जाते हैं। सबसे पहला होता है प्लानिंग, हम सबसे पहले प्लान बनाते हैं, फिर हम ऑर्गेनाइजिंग करते हैं, यानी कि उन प्लान्स के अकॉर्डिंग कामों को ऑर्गेनाइज किया जाता है। फिर स्टाफिंग, यानी कि जब हम प्लान बना लेते हैं अपना, यानी कि अपने टारगेट सेट कर लेते हैं, फिर हम ऑर्गेनाइज करते हैं चीज़ों को कि कौन कौन सी चीज़ें हमें करनी है, और उसके लिए फिर हम स्टाफिंग करते हैं, यानी कि बंदों को रिक्रूट करते हैं। स्टाफिंग करने के बाद हम उन्हें एक डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं कि आपको इस डायरेक्शन में जाना है, और जब वो उधर चलने लग जाते हैं तब हम उन्हें कंट्रोल करते हैं। तो management के पांच काम होते हैं, जिसे शॉर्ट फॉर्म में आप कैसे याद कर सकते हो, POS DC, planning, organising, staffing, directing, controlling. POS DC, planning सबसे पहले होता है, फिर हम कामों को ऑर्गेनाइज करते हैं, ऑर्गेनाइज करने के बाद स्टाफिंग रखते हैं, यानी कि लोगों को रखा, लोगों को डायरेक्शन प्रोवाइड करी, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोल करी उनकी एक्टिविटीज़ को, चेकिंग करी उनकी एक्टिविटीज़ को, कंट्रोलिंग कहलाता है। सो गाइज ये टॉपिक भी समझना आसान है, मतलब समझना आसान है, इस पर भी केस स्टडीज़ आ सकती है। आई होप गाइज आपको ये पार्ट समझ आया होगा और ये वाला पार्ट भी। अगर कोई भी डाउट है इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो, आईडी है Tabita massey, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। Thank you.